पीएम मोदी आज वाराणसी के दौरे पर जा रहे हैं। इस दौरे में पीएम वाराणसी को अठारह सौ करोड़ की सौगात देने जा रहे हैं। पीएम मोदी आज बारह सौ बीस करोड़ रुपए की तेरह योजनाओं का शिलान्यास और पाँच सौ इक्यानवे करोड़ रुपए की बत्तीस योजनाओं का लोकार्पण करेंगे।
स्वागत है, स्वागत है, मोदी जी का स्वागत है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज दोपहर में करीब दो बजे वाराणसी पहुंचेंगे। पीएम करीब चार घंटे तक वाराणसी में रहेंगे। सबसे पहले पीएम रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर में नई शिक्षा नीति पर देश भर के शिक्षाविदों को संबोधित करेंगे। स्पोर्ट्स स्टेडियम सिगरा में जनसभा का आयोजन है। इसी रैली में पीएम योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण करेंगे।
मां काली पर विवादित बयान देने वाले टी एम सी सांसद महुआ मोइत्रा को लेकर दिल्ली से कोलकाता तक हंगामा मचा हुआ है। तृणमूल कांग्रेस ने भी उनके बयान से पल्ला झाड़ते हुए विवादित पोस्टर की निंदा की है। भोपाल में महुआ के खिलाफ पहली एफ आई आर दर्ज की गई। महुआ के बयान के खिलाफ कोलकाता में बवाल भी हुआ। यहां बी जे पी नेताओं और कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन शुरू कर दिया और ममता बनर्जी से उनके सांसद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की। इन सबके बीच महुआ मोइत्रा ने तृणमूल को ही अपने ट्विटर अकाउंट पर अनफॉलो कर दिया।
सी आर पी सी I P C में सेक्शन लिखा हुआ है। हमारी कार्यकर्ता भी माने हिंदू लोग भी टेम्पल टेम्पल में भी स्टार्ट किया, बहु बाजार में हुआ, कल भी बहुत एरिया में स्टार्ट होगा और मैं भी दो तीन दिन के बाद कृष्णनगर में करूंगा। हाँ, उसकी कॉन्स्टिट्यूंसी में होगा, काली माँ का मूर्ति को लेकर होगा। ये छोड़ने वाला नहीं है। बंगाल में बार बार हिंदू देव देवी के ऊपर घटिया शब्द, ममता बनर्जी खुद जय श्री राम को गाली बताई, महादेव जी की शिवलिंगों का अपमान हुआ, ये लास्ट है काली माता का अपमान।
पंजाब के सी एम भगवंत मान आज दूसरी शादी करने जा रहे हैं। उनकी होने वाली पत्नी डॉक्टर गुरप्रीत कौर हैं। शादी की रस्में चंडीगढ़ स्थित सी एम हाउस में होंगी। शादी में करीबी लोगों को बुलाया गया है। सी एम अरविंद केजरीवाल भी शादी समारोह में शिरकत करेंगे। अड़तालीस साल के भगवंत मान का दो हज़ार पंद्रह में पहली पत्नी इंद्रप्रीत कौर से तलाक हो गया था, जिसके बाद पत्नी बच्चों को लेकर वो अमेरिका चली गई। देश की महान एथलीट पी टी उषा को राज्यसभा के लिए नामित किया गया। पीएम मोदी ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। उन्होंने लिखा, पी टी उषा को खेलों में उनकी उपलब्धियों के लिए व्यापक रूप से जाना जाता है। पी टी उषा के साथ ही फिल्म कंपोजर और संगीतकार इलैया राजा, वीरेंद्र हेगड़े और वी विजयेंद्र प्रसाद को राज्यसभा भेजा जा रहा है।
केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया। कैबिनेट मीटिंग के बाद उन्होंने पद से इस्तीफा दिया। नकवी के साथ केंद्रीय इस्पात मंत्री आर सी पी सिंह ने भी कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया। दोनों का राज्यसभा कार्यकाल आज खत्म हो रहा है। नकवी को बी जे पी ने पिछले दिनों हुए राज्यसभा के चुनाव में उम्मीदवार नहीं बनाया था। तब से ही कयास लगाए जा रहे थे कि पार्टी उन्हें किसी बड़ी भूमिका में लाना चाहती है। डी जी सी ए ने स्पाइसजेट को शो कॉज नोटिस जारी किया। डी जी सी ए ने कहा कि सुरक्षा मानकों को लेकर पर्याप्त कदम क्यों नहीं उठाए गए। डी जी सी ए ने स्पाइसजेट से तीन हफ्ते में इसका जवाब मांगा है। पिछले अठारह दिनों में स्पाइसजेट के आठ विमानों में तकनीकी खामी आ चुकी है, जिसके कारण सैकड़ों यात्रियों की सुरक्षा को खतरा पैदा हो गया है।
आर जे डी अध्यक्ष लालू यादव को इलाज के लिए पटना से दिल्ली लाया गया है। देर रात एयर एम्बुलेंस से उन्हें दिल्ली लाया गया। एयरपोर्ट से लालू यादव को सीधा एम्स ले जाया गया, जहां उन्हें भर्ती करवाया गया है। एयर एम्बुलेंस में उनकी बड़ी बेटी मीसा भारती साथ थी। डॉक्टरों की सलाह पर लालू यादव को दिल्ली लाया गया। गिरने से उन्हें तीन जगह पर फ्रैक्चर आया है।
जो गिरे हैं तीन जगह फ्रैक्चर आई है पैर इसमें उसमें, तो गिरने के बाद उसके बाद जो और कॉम्प्लिकेशन जो बढ़ा है, क्योंकि बॉडी लॉक हो चुका है, बॉडी में मूवमेंट नहीं रहा है, बहुत सारी दवाएं चल रही हैं और कुछ वजह से जो है, क्योंकि हिस्ट्री यहाँ के डॉक्टर जानते हैं तो उसको देखते हुए यहाँ लाया गया है।
भोपाल में एक शख्स ने विवाद के बाद अपनी पत्नी के चेहरे पर पेट्रोल डालकर आग लगा दी, जिसके बाद महिला आग बुझाने के लिए तड़पती नजर आई। पास में मौजूद लोगों ने काफी मुश्किल से आग बुझाई। ये पूरी वारदात सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई। सी सी टी वी में आरोपी पति की हरकत साफ देखी जा सकती है कि कैसे उसने पहले बोतल से पेट्रोल डाला और फिर जेब में रखे लाइटर से आग लगा दी। बताया जा रहा है कि आरोपी रईस खान से उसकी पत्नी कई महीने से अलग रह रही थी। अब पति अपनी पत्नी को साथ ले जाने आया था, लेकिन जब पत्नी उसके साथ जाने को तैयार नहीं हुई तो उसने उसे आग के हवाले कर दिया। महिला का चेहरा बुरी तरह से झुलस गया है। पुलिस ने आरोपी पति के खिलाफ हत्या की कोशिश और दहेज प्रताड़ना का मामला दर्ज कर लिया है। पुलिस का दावा है कि आरोपी जल्द ही सलाखों के पीछे होगा। बिहार के मोतिहारी में डबल मर्डर से हड़कंप मच गया। बेखौफ अपराधियों ने दो सगे भाइयों की गोली मारकर हत्या कर दी। वारदात के बाद आरोपी फिल्मी अंदाज में हथियार लहराते हुए फरार हो गए। दोनों भाई कोटवा के जसोली गांव के रहने वाले थे। ये लोग एक निजी फाइनेंस कंपनी में काम करते थे। हत्या के बाद से गांव वालों में पुलिस के खिलाफ काफी नाराजगी है। पुलिस हर एंगल से मामले की जांच कर रही है।
महाराष्ट्र के नासिक में मुस्लिम धर्मगुरु की हत्या में पुलिस ने खुलासा किया है। येवला में चिंचोली एम I D C परिसर में अफगानी सूफी संत सैयद जरीब चिश्ती का मर्डर उनके ड्राइवर ने किया था। शुरुआती जांच में पुलिस इसे प्रॉपर्टी और पैसे के लिए हत्या की बात कह रही है। बताया जा रहा है कि उन्होंने इंडस्ट्रियल एरिया में एक प्लॉट की पूजा कराई थी। उसके बाद ही उसकी गोली मारकर हत्या करने के बाद ड्राइवर गाड़ी लेकर फरार हो गया था। पुलिस फरार आरोपियों की तलाश कर रही है। बिहार के बघा में एक महिला ने प्रेमी के साथ मिलकर अपने पति की हत्या करवा दी। आरोपियों ने पुलिस को गुमराह करने की कोशिश भी की। महिला ने वारदात के बाद पुलिस को सत्रह जून को अगवा होने की शिकायत दर्ज कराई थी। पुलिस को जांच के दौरान तेईस जून को गांव में ही एक नरकंकाल मिला। कपड़ों से उसकी शिनाख्त होने के बाद पुलिस ने उसके एक पड़ोसी को शक के आधार पर गिरफ्तार किया। सख्ती से पूछताछ और कॉल डिटेल सामने आने के बाद आरोपियों ने जुर्म कबूल कर लिया। महाराष्ट्र के नांदेड़ में अपने पिता की गला दबाकर हत्या करने का मामला सामने आया है। ये मामला मालाकोली इलाके के खेड़करवाड़ी कस्बे का है। ये वारदात तीस जून की है। पुलिस ने अब पिता की हत्या करने वाले दोनों भाइयों को गिरफ्तार कर लिया है। ये मामला घरेलू कलह का बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि उनके घर में अक्सर झगड़ा होता था। पुलिस ने कहा कि आरोपियों को अपने गुनाह पर पछतावा भी नहीं है। हिमाचल प्रदेश के कई इलाकों में बादल का कहर देखने को मिला। कुल्लू की मणिकर्ण घाटी के चेस गांव में नाले में बादल फटने की वजह से आई बाढ़ में चार लोगों की बहने की आशंका है। कुछ लोग लापता बताए जा रहे हैं। यहां लोगों के घरों में काफी नुकसान बताया जा रहा है। बादल फटने से गांव की ओर जाने वाली पुल को भी नुकसान पहुंचा है। हादसे के बाद कई घंटे तक एन डी आर एफ की टीम ने नाले में बहे लोगों का रेस्क्यू किया। इलाके में हर तरफ बर्बादी के निशान देखे जा रहे हैं। शिमला में लगातार बारिश के बाद ढली इलाके में लैंडस्लाइड होने से सड़क किनारे टेंट में सो रही चौदह साल की बच्ची की मौत हो गई। वहीं हादसे में गंभीर रूप से घायल दो लोगों का इलाज जारी है। वहीं शिमला के मल्याणा इलाके में लैंडस्लाइड के बाद कई सड़क बह गई, जिसके बाद जे सी बी की मदद से सड़क से मलबा हटाया गया। हिमाचल में भारी बारिश और हादसों के बाद मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने हाई लेवल मीटिंग बुलाई। मुख्यमंत्री ने सभी डी एम और एस पी को ग्राउंड जीरो पर जाकर काम करने के निर्देश दिए। साथ ही शिमला और कुल्लू की घटना पर दुख जताया। जयराम ठाकुर ने सैलानियों से अपील करते हुए कहा कि जहां हालात ज्यादा खराब है वहां पर जाने से बचें। गुजरात के जूनागढ़ में बड़ोदरी नदी का रौद्र रूप देखा जा रहा है। केशोद के प्रासली गांव में बड़ोदरी नदी में एक किसान ट्रैक्टर के साथ डूब गया। ट्रैक्टर सवार किसान नदी के ऊपर छोटे से पुल से गुजरते समय पानी के तेज बहाव में गिर पड़ा। किसान ने ट्रैक्टर डूबते ही छलांग लगा दी थी। लोगों ने उसे किसी तरह बचा लिया, लेकिन उसका ट्रैक्टर बाढ़ की विनाश लीला में समा गया। जूनागढ़ में लगातार बारिश की वजह से नदियां उफान पर है। प्रशासन के अलर्ट के बावजूद लोग अपनी जान जोखिम में डाल रहे हैं।
गुजरात के कच्छ में लगातार दूसरे दिन बारिश की वजह से लोग परेशान दिखे। अबडासा, मांडवी, मुंद्रा, भुज और नखत्राना समेत कई इलाकों में सड़कों पर सैलाब नजर आया। मांडवी के गुंडियाली गांव में नदी में बाइक सवार फंस गया। उसने सैलाब को चीरकर जाने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रहा। बाद में स्थानीय लोगों की मदद से काफी देर की मशक्कत के बाद बाइक सवार का रेस्क्यू किया गया। बाढ़ में फंसे बाइक सवार का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। महाराष्ट्र के रत्नागिरी में काजली नदी उफान पर है। यहाँ बाढ़ ने स्वयंभू दत्त मंदिर को अपने आगोश में ले लिया। लोगों के मुताबिक अगर बारिश नहीं रुकी तो मंदिर के शिखर तक पानी पहुंच जाएगा। और भी कई इलाकों में बाढ़ की चपेट में मंदिर आए हैं। पिछले तीन दिनों से हो रही मूसलाधार बारिश ने कई इलाकों में हालात बद से बदतर बना दिए हैं। कई जगह बारिश के बाद लैंडस्लाइड ने भी लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। महाराष्ट्र के चंद्रपुर में लगातार बारिश की वजह से रिहायशी इलाकों में बाढ़ जैसे हालात हो गए हैं। निचले इलाकों में सैकड़ों घरों में पानी घुसने से लोग बेबस नजर आए। सबसे ज्यादा राजौली गांव में बदहाली दिखी। लोगों के घरों में पानी भरने से लाखों का नुकसान हुआ है। उत्तराखंड में भी मौसम की मार देखी जा रही है। टिहरी, रुद्रप्रयाग और यमुनोत्री में लगातार बारिश के बाद कई जगह लैंडस्लाइड होने से रास्तों पर आवाजाही बंद रही। वहीं रुद्रप्रयाग में पहाड़ों से उतरा पानी बद्रीनाथ हाईवे पर बहने लगा तो ऋषिकेश बद्रीनाथ रास्ता रोकना पड़ा। यमुनोत्री नेशनल हाईवे पर भी जगह जगह जल भराव से लोगों को मुश्किल हुई।